Aamir Khan को पसीने छूट गए हैं Laal Singh Chaddha का प्रमोशन करते हुए और इस बार BoyCott के माहौल के बीच Aamir Khan को दुगनी ताकत लगानी पड़ रही है अपनी फिल्म को प्रमोट करने में। और ये जो सिनेरियो Aamir Khan देख रहे हैं कि एक तरफ BoyCott चल रहा है, दूसरी तरफ मैं लोगों को बुला बुला कर फिल्म दिखा रहा हूँ, उसी सिनेरियो के बीच जब Aamir Khan से पूछा गया कि क्या अब आने वाले समय में आप महाभारत पर फिल्म बनाएंगे, तो उस पर आमिर का जो जवाब था वो एक्सपेक्टेड था। जिस तरह से जनता का दिमाग चल रहा है बॉलीवुड इंडस्ट्री को लेकर, जिस तरह से लोग बॉलीवुड इंडस्ट्री को लेकर सोच रहे हैं कि यहाँ के लोग बहुत गंदे हैं, उस हिसाब से आमिर का कहना है कि महाभारत बनाना पॉसिबल नहीं है, वो एक यज्ञ की तरह है हमारे लिए, हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, हमें एक अच्छा प्रोजेक्ट मिलेगा, लेकिन शायद वो प्रोजेक्ट आप पसंद ना करें। Aamir Khan ने कहा कि इसीलिए हम इस प्रोजेक्ट को लाने से डरते हैं, महाभारत आपको नाराज नहीं करेगी लेकिन आप लोग महाभारत को निराश कर सकते हैं। तो बातों ही बातों में Aamir Khan ने जो BoyCott गैंग है उस पर ये ताना दिया है कि कैसे BoyCott करने वाले लोग महाभारत में भी कोई ना कोई रीज़न ढूंढ लेंगे फिल्म को BoyCott करने का। आगे Aamir Khan कहते हैं कि अगर बाय चांस मैं महाभारत कर भी लेता हूं तो उस फिल्म को करने में मुझे एक या दो साल नहीं बल्कि पूरे बीस साल लगेंगे। जी हाँ, Aamir Khan कहते हैं कि पहले पाँच साल तो सिर्फ और सिर्फ उनकी रिसर्च में लग जाएंगे और प्रोजेक्ट को बनते बनते आगे के पंद्रह साल और जाएंगे। वैसे अगर आमिर ऐसी बात कहते हैं तो उनके लिए ये नॉर्मल भी है, क्योंकि आमिर की फिल्मों में अक्सर इतना लंबा समय लग जाया करता है। आमिर की Laal Singh Chaddha को बनने में भी चौदह साल लगे थे। फिल्म जाने तू या जाने ना के प्रीमियर पर अतुल, जो एक एक्टर हैं, जो Laal Singh Chaddha के राइटर भी हैं, उन्होंने Aamir Khan को इसका आइडिया दिया था। दो साल बाद आमिर ने कहानी सुनी और उस तरह से अब जाकर ये फिल्म बनकर रिलीज हो रही है। तो समझ सकते हैं कि आमिर एक प्रोजेक्ट में कितना अपना टाइम देते हैं, कितनी अपनी मेहनत देते हैं, और फिर जब इस प्रोजेक्ट को BoyCott की कसौटी से गुजरना पड़ता है तो फिर मुश्किल तो लगता ही है।